लास्ट वीक जब मैंने आपके साथ मसाला तीखा गाठिया रेसिपी शेयर की थी, तब बहुत सारे फ्रेंड्स ने रिक्वेस्ट की थी कि भावनगरी गाठिया की रेसिपी भी हमारे साथ शेयर कीजिएगा। तो आज हम भावनगरी गाठिया बनाएंगे और इसे हम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे और बिना झारा बनाएंगे। तो अगर छोटी छोटी भूख हो या सुबह का नाश्ता हो, अगर चाय के साथ इस तरह का गाठिया मिल जाए तो और कुछ चाहिए ही नहीं। तो सबसे पहले भावनगरी गाठिया बनाने के लिए हमें एक चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी और वो है पापड़ खार। तो इतना पापड़ खार मैंने दस रुपये में लिया था और ये कोई भी किराना स्टोर में आसानी से मिलता है और आपको ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा। तो ये वज़न में काफ़ी हल्का है। तो बहुत सारे फ्रेंड्स पूछेंगे कि हमारे पास पापड़ खार नहीं है तो हम सोडा यूज़ कर सकते हैं कि नहीं। तो मुझे लगता है कि सोडा से हमारा जो गाठिया है वो इतना अच्छा नहीं बनेगा जितना हम पापड़ खार से बना सकते हैं। तो इस भावनगरी गाठिया बनाने के लिए हमें पापड़ खार की ही ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा हमें चाहिए आधा किलो बेसन और बेसन को छानना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर आधा किलो बेसन लिया है। अगर आप चाहे तो 250 ग्राम बेसन भी ले सकते हो, तब आपको इंग्रेडिएंट सब आधे करने होंगे। तो यहाँ पर मैंने बेसन को अच्छे से छान लिया है। अब उसी के साथ हम दो टीस्पून अजवाइन को हाथ से मसल कर ऐड करेंगे। और साबुत काली मिर्च को मैंने दरदरा कूट लिया था तो डेढ़ टीस्पून हम कुटी हुई काली मिर्च ऐड करेंगे। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। और गाठिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आर आर ओ प्रीमियम मूंगफली का फ़िल्टर ऑयल लिया है और कुकिंग करने के लिए मैं यही तेल का यूज़ करती हूँ। और ये तेल आपको डी मार्ट, स्टार बाज़ार, रिलायंस स्टोर या फिर कोई भी नज़दीकी किराना स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। और लिंक और फ़ोन नंबर भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो वहाँ पर भी देख सकते हो। तो सबसे पहले हम मिक्सिंग बोल में एक कप पानी लेंगे। उसी के साथ मैंने एक कप मूंगफली का तेल ऐड किया है। एक टीस्पून पापड़ खार ऐड करेंगे और मैंने यहाँ पर एक टीस्पून नमक ऐड किया है, लेकिन थोड़ा सा कम लगा था तो आप चाहे तो डेढ़ टीस्पून नमक ऐड कर सकते हो। अब इसे हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे। तो जैसे ही पापड़ खार और नमक मिक्स होगा तो हमारा जो मिश्रण है वो लाइट और इस तरह का फ्लफ़ी हो जाएगा। तो गाठिया बनाने के लिए यहाँ पर हमारा मिश्रण रेडी है। तो सारा का सारा मिश्रण हम बेसन के साथ ऐड करेंगे और डो लगा करके तैयार करेंगे। और भावनगरी गाठिया में तेल की मात्रा ज़्यादा होती है तभी वो सॉफ्ट बनते हैं। और मिक्सिंग बोल में भी मैंने एक से डेढ़ टेबलस्पून जितना पानी ऐड किया था तो वो भी ऐड करेंगे और नर्म और चिपचिपा डो लगा करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमारा डो रेडी है, लेकिन अभी ये गाठिया बनाने के लिए रेडी नहीं है। तो डो को हम दो भाग में डिवाइड करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और इसे अच्छे से मसलेंगे। तो मसलने में मैंने तीन से चार टेबलस्पून पानी का यूज़ किया है। तो जैसे जैसे हम इसे मसलते जाएंगे, डो का कलर भी चेंज होगा और ये थोड़ा सा लाइट भी हो जाएगा।
तो हमें इसे चार से पाँच मिनट अच्छे से मसलना होगा। तो इतना डो मसलने में मैंने चार टेबलस्पून जितने पानी का यूज़ किया है। तो ये हमारा मसला हुआ डो है और ये बिना मसला हुआ। तो दोनों में आप फ़र्क देख सकते हो। तो इसी तरह से हम बाकी के डो को भी मसल लेंगे। तो यहाँ पर हमने डो को अच्छे से मसल लिया है। अब हाथ में मैंने थोड़ा सा तेल स्प्रेड किया है। तो डो को हम इस तरह से समेट लेंगे और इसे हम एक अलग बोल में निकाल लेंगे। अब गाठिया बनाने के लिए जो स्पेशल जारा आता है वो मेरे पास नहीं है। तो मैंने यहाँ पर सेव बनाने का जो मशीन है वो लिया है और इसमें मैंने गाठिया वाली जो प्लेट आती है वो रखी है और मशीन में हम अंदर थोड़ा सा तेल स्प्रेड कर देंगे और डो इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने मशीन में डो भर लिया है। अब गाठिया फ्राई करने के लिए मैंने आर आर ओ प्रीमियम मूंगफली का रिफाइंड ऑयल लिया है, क्योंकि इसमें फ्राई किया हुआ खाना लंबे समय तक फ्रेश रहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है तो हम गैस की आंच मध्यम कर देंगे और इस तरह से हम इसमें गाठिया बना लेंगे। अब गाठिया को हम उलट पलट करके फ्राई करेंगे, लेकिन हमें ध्यान रखना होगा कि गाठिया का कलर चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि भावनगरी जो गाठिया है वो कलर में लाइट होता है। और जब गाठिया गर्म हो तब हमें लगेगा कि ये अभी सॉफ्ट है, लेकिन ठंडा होने के बाद ये खस्ता हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा गाठिया फ्राई हो गया है। तो गाठिया को हम जाली में निकाल लेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो सब निकल जाए। तो इसी तरह से हम बाकी का गाठिया भी बना लेंगे। और जाली पर जो गाठिया था इसे हम किचन पेपर पर निकालते जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा सेकेंड बैच भी रेडी है। तो भावनगरी गाठिया बनाना बहुत ही आसान है। अगर हम इसे परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ बनाएंगे तो पहली बार में भी हमारा गाठिया हलवाई से भी अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर हमारे सभी गाठिया रेडी है। तो अगर इस तरह का गाठिया हमें चाय के साथ मिल जाए तो और कुछ चाहिए ही नहीं। तो गाठिया को हम थोड़ा सा तोड़ लेंगे और आप इस गाठिया को एयरटाइट कंटेनर में भरकर महीने तक स्टोर कर सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों, आज की आसान सी भावनगरी गाठिया रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।